Suryakumar Yadav ने आज Hong Kong के गेंदबाजों को ऐसा धोया कि रात को सपने में भी Hong Kong के प्लेयरों को suryakumar yadav ही नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। एशिया कप में भारत का मुकाबला आज Hong Kong से था और इसमें भारत की शुरुआत अच्छी रही या बुरी रही ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन पहली विकेट रोहित शर्मा के रूप में गिरी और वो कुल 38 रन बने थे भारत के तब आउट हुए और उन्होंने 13 गेंदों में 29 रन बनाए। लेकिन केएल राहुल आज टी ट्वेंटी खेलने आए थे या फिर टेस्ट खेलने आए थे, इसका जवाब तो शायद वो खुद ही दे पाएंगे। हालांकि किंग kohli ने उनका काफ़ी अच्छे से साथ निभाया, लेकिन उसके बाद केएल राहुल खुद ही उनतालीस गेंदों में 36 रनों पर आउट हो गए। जी हाँ दोस्तों, उनतालीस गेंदों में 36 रनों पर, यानी टी ट्वेंटी में वो टेस्ट वाला या फिर कहेंगे वनडे वाला स्ट्राइक रेट रखकर आउट हुए। लेकिन ये भारत के लिए काफ़ी अच्छा हुआ कि वो आउट हो गए, क्योंकि उसके बाद ही आए suryakumar yadav और suryakumar yadav ने दिखा दिया कि क्यों उन्हें भारत का एबी डिविलियर्स कहा जाता है। आते ही उन्होंने कुछ अलग ही अंदाज में बल्लेबाजी की और चारों तरफ हिटिंग शॉट्स लगाए दोस्तों। उस-, उन्होंने एक बार तो एम एस धोनी के हेलीकॉप्टर शॉट की भी याद दिला दी। एक वक्त ऐसा लग रहा था कि भारत क्या 160 रन भी बना पाएगा और वही भारत suryakumar yadav और विराट kohli के 50 के वजह से एक सौ बयानवे रन बनाए। जी हाँ दोस्तों, एक सौ बयानवे रन बनाए और इसमें काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा suryakumar yadav का। suryakumar yadav ने आज की पारी में सिर्फ 26 गेंदों में 68 रनों की पारी खेली। जी हाँ दोस्तों, कुल मिला के उनका स्ट्राइक रेट था 261 से भी ज़्यादा का। और उन्होंने अपने 68 रनों की पारी में 6 चौके और 6 छक्के लगाए, यानी उन्होंने बाउंड्री से ही 60 रन बना लिए दोस्तों। सा-, उनका साथ निभाया विराट kohli ने और उन्होंने भी एक अच्छी 50 लगाई और विराट kohli ने 44 गेंदों में 59 रनों की एक अच्छी पारी खेली और अब ऐसा लग रहा है कि शायद किंग kohli अब फॉर्म में आ चुके हैं। उन्होंने अपनी पारी में एक ही चौका लगा लेकिन 3 छक्के लगाए दोस्तों उन्होंने। उनका भी स्ट्राइक रेट 134 का था। तो इस तरह से भारत ने एक सौ बयानवे रन बना लिए। Hong Kong को जीतने के लिए एक सौ तिरानवे रनों की जरूरत है। देखना है अब क्या होता है। वैसे तो यहाँ पे रिजल्ट करीब करीब फिक्स है, लेकिन क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है तो पता नहीं क्या होएगा। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए कि आपको सूर्यकुमार का सबसे पसंदीदा शॉट कौन सा है और साथ ही साथ उनकी अब तक की सबसे बेस्ट पारी कौन सी रही। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।